मैं हूं मीनाक्षी और आज मैं बताने जा रही हूं कि कैसे हम microwave में परफेक्ट चावल बना सकते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहली जो चीज़ चाहिए वो ये है, microwave सेफ बाउल होना चाहिए हमारे पास इस तरह का, और साथ में इसके एक लीड होना चाहिए जिससे हम ढक सकें या फिर बंद कर सकें। तो इस तरह का लीड लिया मैंने जो कि microwave सेफ लीड है। तो इसके लिए मैंने क्या किया यहाँ पे कि एक कप चावल लिया है जिसे मैंने धोकर आधे घंटे के लिए भिगो दिया है। और जो मेजरमेंट मैंने चावल का किया है इस कप से किया है जो चाय वाली कप आती है, और इसी कप से मैं पानी का भी मेजरमेंट करूँगी। तो सबसे पहले बाउल में मैं चावल डाल दूँगी। ये बहुत ही अच्छे से तैयार होता है microwave में चावल। और अब मैं इसमें डालूँगी पानी सेम उसी कप से जिससे मैंने चावल का मेजरमेंट किया है। तो एक कप पानी डाल दिया मैंने और एक कप और डालूँगी, यानी कि जो रेशियो होना चाहिए चावल और पानी का वो एक कप चावल तो दो कप पानी। और इस तरह से मैंने पानी डाल दिया यहाँ पे। अब इसमें अच्छा और बनाने के लिए हमें चावल बनाना है तो इसमें एक चम्मच, एक छोटा चम्मच आप तेल डाल दीजिए या फिर घी डाल दीजिए। इससे जो चावल है बहुत ही अच्छे बनते हैं और चिपकते नहीं हैं और सॉफ्ट रहते हैं घंटों बाद तक। तो इस तरह से चलाने के बाद अब इसका लीड जो है हम बंद कर देंगे और इसे हम microwave में डाल देंगे। तो जब भी आप चावल बनाएं microwave में हाई पावर पे ना बनाएं, इससे चावल जो है बहुत ही टाइट हो जाते हैं और घंटों बाद सॉफ्ट नहीं रहते हैं। तो मैं यहाँ आपको दिखाऊंगी कि किस टेम्परेचर पे बना रही हूँ मैं। तो आप देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे microwave के लिए ऑप्शन है, तो एच वन यानी कि बहुत ही हाई पावर है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा लो करके यानी कि नाइन्टी पे डाल के इसे दस मिनट के लिए microwave करूँगी। दस मिनट में ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाता है और बहुत ही फ्रेश चावल आपका तैयार होगा। तो ये इन सारी चीज़ों का आप बात, जो बातें मैंने आपको बताएं, आप ध्यान में रख के चावल बनाएं तो microwave में भी वैसा ही चावल तैयार होगा जैसे कि प्रेशर कुकर में या फिर भगोने में हम बनाते हैं। तो आप अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसा चावल तैयार हुआ है। तो दस मिनट के बाद ये चावल तैयार हो गया है। लेकिन यहाँ पे एक बात और मेंशन करना चाहूँगी कि जब भी आप microwave में चावल बनाएं इसे तुरंत सर्व ना करें, इसे ढक के वैसे ही थोड़ी देर के लिए कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए आप छोड़ दें तो ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है। और अब मैं सर्व करके आपको दिखाऊंगी। तो इस तरह से देख सकते हैं आप यहाँ पे कितने अच्छे चावल बने हैं, बिल्कुल खिले खिले से, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है, एकदम अलग-अलग चावल बने हैं।